बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, यूपी की सियासत में बड़ा उलटफेर देखने को मिल सकता है। जी हाँ, अब बीजेपी के विधायक ने बड़ा दावा कर दिया है। लोकसभा चुनाव में बीजेपी की हार के बाद उत्तर प्रदेश में बीजेपी विधायक ने बड़ा दावा कर दिया है, बड़ी भविष्यवाणी कर दी है। बीजेपी विधायक ने कहा है कि 2027 का चुनाव बीजेपी हार जाएगी, केंद्रीय नेतृत्व को कड़े फैसले लेने होंगे। इस वक्त की बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। जौनपुर के बदलापुर से बीजेपी विधायक RameshMishra ने बड़ी भविष्यवाणी कर दी है। उन्होंने कह दिया है कि यूपी में जो अभी हालत है हम लोगों की, उस हिसाब से लग रहा है कि 2027 में हम सरकार नहीं बना पाएंगे, यानी बीजेपी सरकार नहीं बना पाएगी 2027 में। ये बड़ा दावा कर दिया है उत्तर प्रदेश के बीजेपी विधायक ने। टेंशन बढ़ा दी है भारतीय जनता पार्टी की उत्तर प्रदेश में बीजेपी विधायक ने। ये बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं इस वक्त उत्तर प्रदेश की सियासत से जुड़ी हुई, जहां पर उत्तर प्रदेश में जो है धड़कनें बढ़ा दी हैं उत्तर प्रदेश के एक बीजेपी एमएलए ने और स्पष्ट कर दिया है कि जिस हिसाब की अभी स्थिति है उस हिसाब से लग रहा है कि आने वाले समय में यानी साल 2027 के विधानसभा चुनाव में हम सरकार नहीं बना पाएंगे, क्योंकि अभी जो तैयारियां चल रही हैं अपोजिशन पार्टी की, खासकर समाजवादी पार्टी की, उसको देखते हुए लग रहा है कि हम 2027 का विधानसभा चुनाव हार जाएंगे। ये बड़ा दावा कर दिया है, बड़ी भविष्यवाणी कर दी है उत्तर प्रदेश में बीजेपी विधायक। जौनपुर से जो है, जौनपुर के बदलापुर से ये विधायक हैं RameshMishra, जिन्होंने बड़ी भविष्यवाणी की है और इनका वीडियो एक सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। तो कुल मिलाकर ये बड़ी भविष्यवाणी कर दी गई है बीजेपी विधायक की तरफ से। बीजेपी विधायक हैं RameshMishra, जिन्होंने ये बड़ी भविष्यवाणी कर दी है और कहा है कि 2027 में यूपी में नहीं बनेगी बीजेपी की सरकार। उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है। उनका कहना है कि यूपी में पीडीए की तुलना में बीजेपी की स्थिति काफी कमजोर हो गई है, जिसको लेकर उन्होंने एक वीडियो जारी किया है। जौनपुर की बदलापुर सीट से ये बीजेपी विधायक हैं RameshMishra, जिन्होंने वीडियो जारी कर अपनी ही पार्टी की वर्तमान स्थिति को बेहद खराब बताया है। और बीजेपी विधायक की माने तो मौजूदा सरकार की स्थिति बेहद खराब है उत्तर प्रदेश में। इस स्थिति को देखते हुए 2027 में भाजपा की सरकार नहीं बनती हुई दिखाई दे रही है। ये बीजेपी विधायक ने बड़ा दावा कर दिया है, बड़ी भविष्यवाणी कर दी है। मुख्यमंत्री YogiAdityanath की टेंशन बढ़ा दी है इस विधायक ने। RameshMishra ये विधायक हैं, इनका कहना है कि साल 2027 का विधानसभा चुनाव जीतने के बाद पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व को बड़ा निर्णय लेना पड़ेगा। उत्तर प्रदेश के चुनाव में पूरी तरह से फोकस करना पड़ेगा। बीजेपी के कार्यकर्ताओं, नेताओं को चुनाव में मन लगाना होगा ताकि बीजेपी दोबारा सरकार बना सके। 14 जुलाई को राजधानी लखनऊ में बीजेपी की प्रदेश कार्यक्रम की बैठक होनी है। आज ही बड़ी बैठक होनी है यूपी में, लेकिन उससे पहले बीजेपी विधायक ने बड़ा दावा कर दिया है। क्या कुछ बीजेपी विधायक ने कहा है, हम आपको सीधा सुनवाएंगे RameshMishra को वो बयान जिसमें उन्होंने कहा 2027 में यूपी में बीजेपी सरकार नहीं बनाएगी।
जिस तरीके से पीडीए की बात चल रही है और जिस तरीके से समाजवादी पार्टी ने व्यापक भ्रामक स्थिति आम जनमानस में पैदा कर रखी है, उस हिसाब से अगर मैं देखूं तो भारतीय जनता पार्टी की आज की डेट में हमारी स्थिति अच्छी नहीं है। स्थिति अच्छी हो सकती है, उसके लिए मैं समझता हूं केंद्रीय नेतृत्व को बड़े निर्णय लेने पड़ेंगे। केंद्रीय नेतृत्व को जो है कहीं न कहीं उत्तर प्रदेश के चुनाव पे पूरी तरीके से फोकस करना पड़ेगा। भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ता को, एक एक जनप्रतिनिधि को मन से लगना पड़ेगा, तभी हम 27 में सरकार पुनः बना सकते हैं। नहीं तो आज की जो स्थिति है उस स्थिति के हिसाब से हमारी सरकार बहुत ही स्थिति खराब है। हमारी सरकार बनने की स्थिति आज के डेट में नहीं दिखाई पड़ रही है। इसलिए मेरा केंद्रीय नेतृत्व से निवेदन है कि हम चाहते हैं, पूरी जनता चाहती है, आपके जो कोर वोटर हैं वो चाहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार 2027 में पुनः बने। इसलिए एक एक कार्यकर्ताओं के मन की बात यह है कि आपको बड़ा निर्णय लेना पड़ेगा जिससे कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार पुनः बन सके।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।